नमस्कार, मैं आपका ज्योतिषी मोहन जी Nakshatravani चैनल से माँ तारा को प्रणाम करते हुए, अपने गुरु को प्रणाम करते हुए आप सबों का बहुत बहुत नमन। आज का विषय है पिचास योग। पिचास योग हमारे शास्त्र में बताया गया है कि कुंडली में कुछ पिचास योग भी बनते हैं। तो ये पिचास योग क्या है, इसके क्या परिणाम होते हैं, पिचास पिचास योग कैसे बनते हैं, पिचास योग बनने पर क्या घटनाएं दुर्घटनाएं होती हैं, आदमी का स्वभाव कैसा हो जाता है, क्या उसे भूत प्रेत पकड़ते हैं या टोना टोटका का बहुत ज़्यादा प्रभाव उन पे आ जाता है। तो इसी विषय पर आज छोटी सी चर्चाएं हैं, तो चलें शुरू करें। जैसा कि हम जानते हैं कि शनि और राहु दोनों पाप ग्रह हैं। इन्हें पाप ग्रहों की श्रेणी में रखा गया है। जब भी ये इन दोनों ग्रहों का आपस में संबंध बनता है तो पिचास योग नामक योग कुंडली में प्रबल हो जाते हैं। अब यहाँ हम देखते हैं कि पिचास योग का संबंध शनि राहु से ही क्यों है, शनि राहु के ही संबंध से क्यों है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि शनि शनि का रंग प्रायः नीला होता है और शनि रात्रि में ही बली होता है। शनि की दिशाएं पश्चिम है। जब सूर्यदेव अस्त होते हैं तो शनि जागृत हो जाते हैं। राहु राहु का भी कलर काला है। राहु भी रात्रि में ज़्यादा बली होते हैं। राहु को हम छाया ग्रह भी मानते हैं कि राहु छाया ग्रह है। शनि को बहुत लोग काले रंग से भी डिकोड करते हैं कि शनि का रंग काला है, लेकिन वास्तविक रूप से शनि का रंग नीला है।
शनि श्याम वर्ण के प्राय पाए जाते हैं, यानी श्याम वर्ण को हमारे ज्योतिषियों ने, हमारे ऋषि मुनियों ने दिखलाया है कि श्याम वर्ण है। शनि अंधेरे का ग्रह है और राहु एक माया है, यानी कि राहु एक जादू है। प्रायः जादूगर का कुंडली का विवेचन करें तो देखेंगे कि राहु उस कुंडली में बहुत ज़्यादा प्रबल है। तो राहु से रिलेटेड व्यक्ति तंत्र मंत्र यंत्र जादू टोना भी करते हैं। शनि और राहु का संबंध जब बनता है तो एक नकारात्मक निगेटिव शक्ति का उदय होता है, यानी सृजन हो, होगा, जिससे हमारे ऋषि मुनियों ने पिचास योग का नाम दिया है। राहु को हम छाया ग्रह के रूप में मानते हैं और राहु ही एक ऐसा ग्रह है जिसको हम अगर ग्रह मानते हैं तो राहु ही एक ऐसा ग्रह है जो चौबीसों घंटा इंसान के साथ चलता है। जब भी इंसान किसी भी लाइट में आते हैं, किसी भी रोशनी में आते हैं, तो उनकी छायाएं बनती हैं। तो छाया तो हमेशा मनुष्य के साथ ही रहेगा, लेकिन सूरज जब ज़्यादा प्रबल हो जाते हैं, सूरज जब अपने चरम सीमा पर रहते हैं, तो व्यक्तियों में छाया बननी बंद हो जाती है। सूर्य जब माथे पे आएंगे तो छाया किसी भी व्यक्तियों का बनेगा नहीं। तो अगर राहु और शनि से पिचास ग्रह लगा हुआ भी है और उस कुंडली में सूर्य काफी बली हैं, उच्च के हैं, लग्न में बैठे हुए हैं, उच्च के हैं, तो राहु और शनि का पिचास ग्रह लगने के बावजूद वो व्यक्ति राहु और शनि के पिचास ग्रह से वंचित रहता है। पिचास योग उन पर किसी तरह का कोई प्रभाव नहीं डाल पाते हैं। अब हम देखते हैं कि राहु और शनि की एक साथ युक्ति किस भाव में स्थित होती है। हम सभी जानते हैं कि लग्न हमारा शरीर है और चंद्रमा हमारा मन है। तो अगर शरीर पर राहु और शनि का पूर्ण प्रभाव है तो ये पिचास योग का बड़ा ही प्रबल योग बनता है इस पे। अगर शनि और राहु एक दूसरे के साथ युक्ति न भी कर रहे हो और सप्तम दृष्टि से शनि राहु को और राहु शनि को देखता हो तो भी पिचास योग का निर्माण होता है। गोचर में जब हम देखते हैं कि शनि जन्म के राहु के ऊपर से गुजर रहा हो या राहु शनि के ऊपर से गुजर रहा हो तो उस समय भी इस योग का निर्माण होता है, जिससे मनुष्य की मानसिक स्थिति, शारीरिक स्थिति में बहुत ज़्यादा बदलाव आते हैं। हमारे ऋषि मुनियों ने हर भाव के लिए पिचास योग का वर्णन किया है। यदि लग्न में शनि और राहु की युक्ति हो, यानी पहले भाव में शनि और राहु की युक्ति हो, यहां ध्यान देने की एक बात सबसे ज्यादा है कि शनि और राहु की युक्ति में ग्रहों के अंश का भी बहुत ज्यादा महत्व है। अगर शनि दो डिग्री पर है और राहु 20 डिग्री पर है, 25 डिग्री पर है, तो इस योग का प्रभाव बहुत ज्यादा नहीं होगा। लेकिन शनि और राहु की युक्ति की डिग्रियां बहुत कम हो, 14 डिग्री से अंदर शनि और राहु बैठे हुए हों, तो इस योग का पूर्ण निर्माण होता है। अगर लग्न पे हो तो ऐसे व्यक्ति तांत्रिक क्रियाओं के प्रभाव में बहुत ज्यादा रहते हैं। ऐसे व्यक्ति हमेशा डिप्रेशन के शिकार होते हैं। ऐसे व्यक्ति चिंताग्रसित बहुत ज्यादा रहते हैं, काफी चिंतित ऐसे व्यक्ति दिखलाई देते हैं। चिंता के कारण उन्हें शारीरिक प्रॉब्लम सबसे ज्यादा होता है। कई तरहों की बीमारियों से वो ग्रसित हो जाते हैं। दिमाग निगेटिव एनर्जी को ज्यादा सोचता है। ऐसे व्यक्ति हमेशा किसी न किसी रोग से ग्रसित रहते हैं। निगेटिव थॉट्स ज्यादा होने के कारण ऐसे व्यक्ति में पागलपन का दौरा भी पड़ता है।
अगर यही योग द्वितीय भाव में हो, शनि और राहु की युक्ति द्वितीय भाव में हो और दोनों चौदह डिग्री के अंदर हो, मिनिमम चौदह डिग्री के अंदर हो, तो घर वाले ही, रिश्तेदार ही ऐसे व्यक्तियों के शत्रु होते हैं। ऐसे व्यक्तियों का जमीन जायदाद, पैटर्नल प्रॉपर्टी का बहुत ज्यादा नाश होता है। इनके हर काम में काफी बाधाएं उत्पन्न होती हैं। विशेषकर इनकी वाणी बहुत ज्यादा खराब होगी। या तो ये चुप रहेंगे या जब ये बोलेंगे तो इनकी वाणी में काफ़ी अनपार्लियामेंट्री लैंग्वेज का प्रयोग होगा, अभद्र भाषाओं का प्रयोग होगा। धन को संचय करना इनके बस की बात नहीं होती है। धन के लिए हमेशा ये व्यक्ति ललायित रहते हैं, किसी भी तरह से धन को जमा करने की उपाय करते हैं, लेकिन धन को संचित करना इनके लिए बड़ा ही कठिन कार्य होता है। जुए, सट्टे, लॉटरी और खास करके नशीले पदार्थ का ये बहुत ज़्यादा सेवन करने लगते हैं। जुए, सट्टे, लॉटरी की इनकी इतनी ज़्यादा आदत होती है कि घर की हर संपत्ति को ये बेच देते हैं। तो ये योग भी बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है। और प्रायः देखा गया है कि ऐसे व्यक्ति नशीले पदार्थ का सेवन करते हुए मृत्यु की ओर चले जाते हैं। अगर शनि राहु का युक्ति तीसरे भाव में हो और ये ये युक्ति काफी प्रबल हो, दोनों एक दूसरे के डिग्री में करीब हों, तो ऐसे व्यक्ति काफी भ्रमित रहते हैं, इल्यूजन के शिकार रहते हैं। ऐसे व्यक्ति प्राय विदेश में जाने के लिए भी काफी ललायित रहते हैं। ऐसे व्यक्ति बिना पासपोर्ट या वीसा के विदेश जाने के लिए भी तैयार रहते हैं गलत ढंग से, जिसके कारण इन लोगों की जिंदगी थोड़ी सी नर्क की तरह हो जाती है।
ऐसे व्यक्तियों के भाई से भी नहीं पटेंगे, परिवार के सदस्यों से भी नहीं पटेंगे और भाई भी इनका कष्ट में रहेगा, चाहे छोटा भाई हो या बड़ा भाई हो। ऐसे व्यक्तियों में प्राय देखा जाता है कि इनसे बड़े जो भी रहते हैं भाई या बहन, उनकी मृत्यु भी होने की संभावनाएं ज़्यादा प्रबल रहती हैं। ऐसे व्यक्तियों को सारी जिंदगी उतार चढ़ाव की स्थिति इनकी बनी हुई रहती है। यहाँ प्रायः देखा जाता है कि ऐसे व्यक्ति शमशान साधना की ओर ज़्यादा अग्रसित होते हैं तथा ऐसे व्यक्ति अपने घर परिवार को त्याग करके साधु सन्यासी बनने की कोशिश करते हैं। ऐसे व्यक्ति समाज के डर से क्राइम करते हैं और क्राइम करने के बाद समाज के डर से, पुलिस के डर से, न्याय के डर से साधु और सन्यासी ऐसे व्यक्ति बन सकते हैं। यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान देने की बात है कि तृतीय स्थान से अगर शनि और राहु की युक्ति है और कहीं से भी पंचमेश पर इन लोगों की दृष्टि पड़ जाती है तो ऐसे व्यक्तियों को संतान से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। या तो संतान होता नहीं है या संतान होने के बाद भी काफ़ी इलाज के बाद उसकी मृत्यु होती है, जिससे ऐसे व्यक्तियों की मानसिक स्थितियां और भी खराब हो जाती हैं। अब अगर ये योग चतुर्थ स्थान पर लग रहा हो, शनि और राहु की युक्ति चतुर्थ स्थान पर हो, तो हम सभी जानते हैं कि चतुर्थ स्थान हमारे सुख का भाव होता है। चतुर्थ स्थान हमारे भूमि का, मकान का और सुख के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट भाव है। अगर ये युक्ति चतुर्थ स्थान पे राहु और शनि का लगा हुआ है तो इनकी माता की मृत्यु बहुत जल्द हो जाती है। इनके जन्म लेने के बाद ही इनकी माता की मृत्यु प्राय देखने को मिला है। या इन्हें माता का सुख कभी मिलता ही नहीं है, माता के सुख से ही हमेशा वंचित रहते हैं। इनके घर में निगेटिव एनर्जी प्राय पाया जाता है, प्राय इनके घर में निगेटिव एनर्जी पाया जाता है, जिससे घर में रहने वाले सदस्यों का भी स्थिति अच्छी नहीं होती है। ऐसे व्यक्तियों के घर में सबसे ज़्यादा वास्तु दोष पाया जाता है।
ऐसे व्यक्ति शायद ही अपना मकान जमीन को खरीद सकें या मकान अपना बना सकें। ऐसे व्यक्ति प्राय अपना मकान नहीं बनाते हैं। अगर अपना मकान बना भी लेते हैं तो जुए सट्टे से अपने मकान को बेचने की नौबत आ जाती है। अगर ऐसे व्यक्ति अपने मकान का निर्माण शुरू करते हैं तो परिवार के किसी न किसी सदस्य के कारण इनका पैसा डॉक्टर, हॉस्पिटल, दवाइयों में बर्बाद हो जाता है और मकान प्राय बीच में ही छूट जाता है और इन्हें काफ़ी आर्थिक नुकसान का सामना करना पड़ता है। अगर शनि राहु की युक्ति पंचम भाव में हो जाए, और शर्त यह है कि शनि या राहु बहुत ही क्लोज हो डिग्री में, तो ऐसे व्यक्ति के मस्तिष्क में प्रायः निगेटिव एनर्जी का ज़्यादा सृजन होता है। इनका मस्तिष्क हमेशा गलत चीज़ को सोचता है। ऐसे व्यक्ति को शिक्षा में काफ़ी कठिनाई का सामना करना पड़ सकता है। हालांकि एक चीज़ ध्यान देने की बात है कि ऐसे व्यक्ति काफ़ी शिक्षा के क्षेत्र में तेज रहते हैं, इनकी बुद्धि काफ़ी प्रबल रहती है, लेकिन आलस्य इतनी ज़्यादा रहती है, मन में इतने ज़्यादा निगेटिव एनर्जी रहते हैं कि ऐसे व्यक्ति प्राय शिक्षा को अधूरा ही छोड़ देते हैं। बहुत ही कठिन परिश्रम करने के बाद ऐसे व्यक्ति की शिक्षाएं पूर्ण होती हैं। भाई बहन को प्राय ऐसे व्यक्तियों के भाई बहन को प्राय कष्ट का सामना करना पड़ता है। संतान के लिए भी ये योग पंचम भाव में बड़ा ही कष्टप्रद है। संतान होना बड़ा ही दुर्लभ काम हो जाता है ऐसे व्यक्तियों के लिए। अगर शनि या राहु पंचम में है और पंचमेश से भी संबंध बना के रखे हैं तो प्रायः देखा जाता है कि ऐसे व्यक्ति संतानहीन ही होते हैं। प्रायः ऐसे व्यक्तियों का शरीर काफी दुर्लभ रहता है। खाना पचने में ऐसे व्यक्तियों को बड़ी ही तकलीफें होती हैं। ऐसे व्यक्तियों को संतान मिलने में काफी कठिनाई होती है और प्रायः संतानहीन ही देखे गए हैं। ये सारे योग पिचास योग का कारण बनता है। यदि ये योग शनि और राहु का ये योग छठे भाव में लग रहा हो तो प्राय शनि और राहु छठे भाग में बहुत अच्छे माने जाते हैं, शत्रुहंता माने जाते हैं ऐसे व्यक्ति। लेकिन शनि और राहु का ये योग छठे भाव में लग गया और पिचास योग के नजदीक आ गया, तो ऐसे लोगों की शत्रु बहुत ज्यादा होते हैं। खास करके गुप्त शत्रु से ऐसे लोग काफी परेशान रहते हैं। इनके शत्रु इनके मित्र के रूप में इनके साथ रहेंगे और इनको काफी हार्म पहुंचाते हैं, काफी नुकसान पहुंचाने में कारगर होते हैं। ऐसे लोग प्राय ऋण से भी ग्रसित रहते हैं। ऐसे लोगों को शेयर सट्टा जुआ में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है। शेयर सट्टा जुआ में इतने पैसे लगाते हैं कि घर तक गिरवीर हो जाता है इनका। ऋण से इतने परेशान रहते हैं कि ऐसे लोगों को आत्महत्या भी करते देखा गया है। अगर मंगल की किसी न किसी तरह से दृष्टि छठे भाव पर पड़ रही है या मंगल की राशि छठे भाव पर है या मंगल कहीं न कहीं से छठे भाव को देख रहे हैं, तो ऐसे व्यक्ति प्राय आत्महत्या भी कर लेते हैं। नशा इनका एक प्रमुख हथियार है। बिना नशा के ऐसे व्यक्ति रह नहीं सकते हैं। ऋण में इनकी हमेशा वृद्धि होती रहती है। एक ऋण चुकाने के लिए दूसरा ऋण लेते हैं, दूसरा ऋण चुकाने के लिए तीसरा ऋण लेते हैं, जिसके कारण ऐसे व्यक्तियों की स्थिति बहुत ज़्यादा खराब हो जाती है। घटना दुर्घटना एक्सीडेंट से भी ऐसे लोगों की मृत्यु प्राय देखी गई है। अपने ननिहाल से प्राय ऐसे लोगों को झंझट लड़ाई की स्थिति में देखी गई है। अगर यही योग सप्तम भाव में लग जाए, राहु शनि की युक्ति अगर सप्तम भाव में आ जाती है, तो सबसे पहले तो रोजगार में इनको काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। अगर ऐसे व्यक्ति व्यापार करते हैं, चाहे लोहे का व्यापार करें, चाहे किसी भी तरह का व्यापार करें, व्यापार में काफ़ी हानि और कई तरह का व्यापार बदलना, किसी भी व्यापार में इनको सफलता मिलने में काफ़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। दाम्पत्य जीवन में बहुत ज़्यादा अलगाव, दाम्पत्य जीवन से इनका जीवन और भी नर्क हो जाता है।
अगर ऐसे व्यक्ति साझेदारी में व्यापार करते हैं, पार्टनरशिप में व्यापार करते हैं, तो भी इनके व्यापार में काफ़ी बाधाएं और व्यापार डूबने की संभावनाएं ज़्यादा होती हैं। पार्टनर इनके साथ ज़्यादा दिन तक नहीं रह, रह सकते हैं। प्रायः देखा गया है कि ऐसे व्यक्ति की दाम्पत्य जीवन में इनकी पत्नियां ही इनका साथ छोड़ के चली जाती हैं। शराब की बुरी लत, नशे की बुरी लत, व्यापार में बहुत ज़्यादा हानि। अगर ऐसे व्यक्ति सरकारी नौकरी में हैं तो उच्चाधिकारियों से इनको प्रायः झंझट, लड़ाई और ये प्रायः अपने आप को निलंबित ही पाते हैं। घर में काफ़ी कलह का माहौल रहता है। ऐसे व्यक्ति महिलाओं के हमेशा अपमान के शिकार होते हैं। जीवन साथी पर भी हाथ छोड़ देना इनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है और महिलाओं के अपमान के शिकार ऐसे व्यक्ति प्रायः पाए जाते हैं। धैर्य की इनमें बहुत ज़्यादा कमी होती है। तो सप्तम भाव में भी अगर योग योग लग गया तो काफ़ी मुस, मुश्किलों का सामना करना पड़ता है ऐसे व्यक्तियों को। अब हम अष्टम भाव को अगर देखते हैं कि ये योग अष्टम भाव में लगा हुआ हो तो क्या होता है। प्रायः हम जानते हैं कि अष्टम भाव ससुराल का भाव है, आयु का भाव है, मृत्यु का भाव है, पुरातत्व का भाव है, रसमयी भाव है, गूढ़ विद्याओं का भाव है, जीवन साथी के वाणी का भाव है, उनके विचारों का भाव है, जमीन के अंदर का भाव है, खुदाई का भाव है। ऐसी स्थिति अगर अष्टम भाव में शनि या राहु की लगती है तो व्यक्ति का दाम्पत्य जीवन प्रायः कलह में देखा गया है। हालांकि शनि अष्टम भाव में बैठकर व्यक्ति की उम्र को लंबी करते हैं तो इनकी भी उम्र लंबी होती है, लेकिन प्रायः घटना दुर्घटना के ऐसे व्यक्ति शिकार हो जाते हैं। ऐसे व्यक्ति तंत्र मंत्र और श्मशान की सिद्धि में अपना समय बहुत ज्यादा बर्बाद करते हैं। क्योंकि शनि कंसंट्रेशन का भी ग्रह है, लेकिन ऐसे व्यक्ति अपने आप को तंत्र मंत्र में भी कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं। कभी ये श्मशान दौड़ेंगे, कभी वहाँ दौड़ेंगे, कभी इस भगवान की पूजा करेंगे, कभी उस भगवान की पूजा करेंगे, कभी तंत्र की पूजा करेंगे, कभी कुछ करेंगे। अस्थिरता ऐसे व्यक्तियों में प्रायः देखी गई है।
यहाँ पर एक विशेष बातें ये हैं कि अष्टम भाव से दोनों ग्रह द्वितीय भाव को देखते हैं। सप्तम दृष्टि दोनों ग्रहों के पास है और द्वितीय भाव को देखने पर ऐसे व्यक्तियों का अपने रिश्तेदारों से, अपने कुटुंबों से बिल्कुल ही नहीं पटता है। हमेशा ये झंझट राई अपने रिश्तेदारों से करने में लगे रहते हैं। दाम्पत्य जीवन में तो कमी रहती ही है ऐसे व्यक्तियों की। ऐसे व्यक्ति प्राय देखा गया है कि अपने जमीन जायदाद सारे को बेच देते हैं, बिना कोई काम किए हुए उसी से खाना खाना, उसी से रहना। और ऐसे व्यक्तियों में एक लक्षण और बहुत ज़्यादा पाया जाता है, ऐसे व्यक्ति अपने आप को बहुत अमीर सिद्ध करने की कोशिश करते हैं, बहुत ज़्यादा अपने आप को लग्जरियस दिखलाते हैं। धीरे धीरे इनका सारे जमीन जायदाद रिश्तेदार छूट जाएंगे। घटना दुर्घटना के भी ऐसे व्यक्ति शिकार होते हैं। और साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति प्रायः किसी न किसी गूढ़ बीमारी से जुट जाते हैं और जुड़े रहते हैं, जिसके कारण इनका सर्जरी भी होता है। और बिछावन पर ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा पड़े हुए रहते हैं। ऐसे व्यक्तियों की बीमारी या शल्य चिकित्सा प्रायः इनको बिछावन पर बहुत ज़्यादा रखेगा, जिसके कारण हर तरह के निगेटिव सोच, निगेटिव एनर्जी इनमें बढ़ जाएगा। इनके जीवन साथी भी इनका साथ छोड़ के चले जाएंगे, इनके रिश्तेदार भी इनके साथ नहीं रहेंगे और ऐसे व्यक्ति अंत में इनकी मानसिक स्थिति बहुत ज़्यादा खराब होगी, लेकिन फिर भी इनको मौत जल्दी नहीं आएंगी। अगर यही योग यानी राहु शनि का योग नवम भाव में लगा हुआ हो तो नवम भाव हमारे भाग्य का भाव है, नवम भाव हमारे धर्म का भाव है, तो ऐसे व्यक्ति धर्म को मानने से इनकार करेंगे। ऐसे व्यक्ति प्रायः मांसाहारी भोजन, शराब का सेवन हमेशा करते रहेंगे। भगवान के प्रति ऐसे व्यक्तियों की कोई रुचि नहीं रहती है।
भाग्य में भी प्राय इनके उतार चढ़ाव देखने को मिलता है। कभी-कभी इनके भाग्य इतने प्रबल हो जाते हैं कि अपने आप को ही राजा बड़े सेठ समझने लगते हैं और पैसे भी इन्हें काफी आ जाता है। ऐसे व्यक्तियों को पिता से तो कहीं से नहीं बनता है। पिता से नैतिक, मानसिक हर तरह के मतभेद प्राय देखे गए हैं। साथ ही साथ ऐसे व्यक्तियों के पिता भी हमेशा कष्ट में रहते हैं। इन्हें संघर्ष ज्यादा करना होता है, साथ ही साथ कर्म करना चाहेंगे नहीं, बड़े-बड़े ख्याली पुलाव बनावेंगे बिना कर्म किए हुए। अगर यही योग दसम भाव में लगा हुआ हो तो घरेलू सुख का तो कमी होगा ही, माता पिता के भी सुख से ऐसे व्यक्ति वंचित हो जाते हैं और माता पिता भी इनके बहुत ज़्यादा कष्ट में रहते हैं। मानसिक शारीरिक कष्ट भी माता पिता को काफ़ी नजर आता है। ऐसे व्यक्ति किसी एक तरह के काम को करेंगे नहीं। अगर सरकारी नौकरी में ऐसे व्यक्ति हैं तो अपने उच्चाधिकारियों से भिड़ जाएंगे, किसी न किसी तरह से अभद्र भाषा का व्यवहार अपने मित्रों के साथ, उच्चाधिकारियों के साथ करेंगे। अगर कारोबार करते हैं तो कारोबार में प्राय डाउनफॉल ऐसे व्यक्तियों का देखा गया है। ऐसे व्यक्तियों में एक चीज और ज्यादा देखा गया है कि ऐसे व्यक्ति हमेशा सरकार से दंडित किए गए हैं। ऐसे व्यक्तियों में चोरी करने की भी आदत बहुत ज्यादा हो जाती है। ऐसे व्यक्ति अगर सरकारी कर्मचारी हैं तो घूस लेने की प्रवृत्ति, दो नंबर के प्रवृत्ति उनमें सबसे ज़्यादा हो जाएगी, जिसके कारण ऐसे व्यक्ति प्राय जेल में भी जाते नजर आते हैं, नौकरी से निकाले तक जाते हैं। गबन करने का भी इनकी मानसिकता रहती है। सरकारी सामान का गबन करना, सरकारी पैसे का गबन करना ऐसे व्यक्तियों में प्राय पाया जाता है। अगर यही भाव, यही स्थिति एकादश भाव में लगा हुआ हो तो एकादश भाव को कहा जाता है कि एकादश भाव में पापी ग्रह हमेशा अच्छा रिजल्ट देते हैं, क्रूर ग्रह हमेशा अच्छा रिजल्ट देते हैं और उन व्यक्तियों को काफी अच्छा लाभ मिलता है। शेयर सट्टा लॉटरी से इन्हें काफी लाभ की स्थितियां बनेंगी। ऐसे व्यक्ति इतने सफाई से चोरी चारी करेंगे, इतने सफाई से घूस लेंगे, अनैतिक काम में रत रहेंगे, ऐसे व्यक्तियों को इस काम से काफी लाभ मिलता है। हालांकि भाइयों को कष्ट की स्थिति बनती है। ऐसे व्यक्ति पैसे तो बहुत कमा लेते हैं, गलत काम से पैसे कमा लेते हैं, सरकार से गलत ढंग से पैसे ले लेते हैं, चोरी चकारी से पैसे कमा लेते हैं, लेकिन सुख इनको मिलता ही नहीं है। सुख का प्राय अभाव पाया जाता है इनमें। अब हम द्वादश भाव को देखते हैं। द्वादश भाव में शनि राहु की युक्ति हो तो प्रायः देखा गया है कि ऐसे व्यक्ति किसी न किसी महिलाओं से अनैतिक संबंध से जुड़े हुए रहते हैं, जिसके कारण दाम्पत्य जीवन तो इनका तबाह ही हो जाता है। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति बहुत ज्यादा ऋण से ग्रसित हो जाते हैं। बारहवें स्थान से सीधी इनकी दृष्टि छठे स्थान पर पड़ती है और ऋण चुकाने में प्राय असमर्थ पाते हैं। ऐसे व्यक्ति अपने मित्रों से ज्यादा ऋण लेंगे। ऐसे व्यक्ति में प्राय देखा गया है कि ऋण चुकाने के लिए अपना घर का हर सामान बेच देते हैं। ऐसे व्यक्ति इतने ज्यादा अनैतिक संबंध बना लेते हैं कि इनके के लिए बड़ा ही मुसीबत का सामना, उम्र के साथ इनके के लिए बहुत ही मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है। और ऐसे व्यक्ति का गृहस्थ जीवन प्राय अभावग्रस्त और दुखी देखने को मिलता है। ऐसे व्यक्तियों को महिलाओं से, चाहे किसी भी मित्रों से, रिश्तेदारों से प्रायः धोखा ही मिलता है, केवल धोखा। ऐसे व्यक्ति असाध्य रोगों के शिकार भी हो जाते हैं। असाध्य रोगों के कारण इनकी मृत्यु हो जाती है। अब यहाँ कुछ ध्यान देने की बात है कि मैंने अभी बताया कि बारहवीं भाव में पिचास योग लगा हुआ है तो ये परिणाम मिलेंगे, लेकिन इस परिणाम में अचानक कमी भी आती है अगर बृहस्पति देव गोचर पर इन ग्रहों के ऊपर से गुजर रहे हैं। बृहस्पति देव की कहीं ना कहीं से कोई ना कोई दृष्टि इन ग्रहों पर हो, इन युक्तियों पर हो, तो ऐसे व्यक्तियों का बहुत सारे दुर्गुण धरे के धरे रह जाते हैं और ऐसे व्यक्ति भगवान के प्रति भी थोड़े से आश्रित होते हैं और भगवान से भी इनको थोड़ा ज्ञान मिलता है और भगवान को मानने के बाद इन्हें गलत काम करने से डर लगता है। यहाँ पर देखने की एक बात यह भी है कि इन पिचास योग का प्रभाव सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है लग्न में और सप्तम स्थान पर।
सप्तम स्थान पर ये योग सबसे ज्यादा बली रहते हैं। हमारे द्वादश भाव में पिचास योग बनने के फल, बहुत सारे फल बताए गए हैं, साथ ही इसके उपाय भी बताए गए हैं कि इसके उपाय क्या होने चाहिए। अगर किसी के कुंडली में ऐसा योग लगा हुआ है तो उन व्यक्तियों को दुर्गा सप्तशती का पाठ जरूर करनी चाहिए। पूरे साल में चार नवरात्र होते हैं, जिसमें दो गुप्त नवरात्र माने जाते हैं और दो चैती नवरात्र, आश्विन नवरात्र सबों के लिए होता है। लेकिन ऐसे व्यक्ति चारों नवरात्र में पूरा का पूरा दुर्गा सप्तशती का पाठ करें या दशांश हवन करने से इस योग में काफी कमी पाई जाती है। अगर प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं, हर मंगल और शनिवार को सुंदरकांड का पाठ करते हैं, तो इस योग के निर्माण में, इस योग के उपाय में ये बड़ा ही सुंदर उपाय है और ऐसे व्यक्ति सही रास्ते पर चलने के लिए बाध्य हो जाते हैं और इनमें काफ़ी सोचने की, समझने की ताकत हो जाती है। ऐसे व्यक्तियों को शनि का स्तोत्र भी पढ़ना चाहिए। राजा दशरथ द्वारा कृत शनि स्तोत्र पढ़ने से काफी लाभ होगा। अमावस्या के दिन सूर्यास्त में, जब अमावस्या का दिन हो और सूर्य अस्त कर गए होंगे, तो ऐसे व्यक्ति बहते हुए पानी में नारियल अगर बहाते हैं तो इस योग से भी उन्हें थोड़े से राहत मिलते हैं। ये सारे योग हमारे ऋषि मुनि के बताए हुए हैं, लेकिन एक चीज ध्यान देने की बात है, शुभ ग्रह की दृष्टि अगर ऐसे योग पर पड़ते हैं, विशेष करके बृहस्पति की दृष्टि, और वो व्यक्ति दुर्गा सप्तशती का नित्य पाठ करता है, तो इस योग के निर्माण में अवरोध पैदा होंगे और वैसे व्यक्ति सही रास्ते पर चलने के लिए बाध्य हो जाते हैं और उनका जीवन पिचास योग की तरह नहीं होता है, आम इंसान की तरह वो जीते हैं। आज का वीडियो इतना ही। आप मेरे चैनल Nakshatravani को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार।